फिर से मेरा दिमाग का दही हो गया फ्रेंड्स, और मेरे दिमाग का दही क्यों हुआ है ये आप थंबनेल को देख के जान ही गए होंगे। इसी विषय में बात करेंगे इस वीडियो में दोस्तों, और आपको पूरा डिटेल बताएंगे कि आखिर ऐसा jharkhand में क्यों हो रहा है और आगे क्या कुछ होने वाला है। पूरा डिटेल आपको इस वीडियो में बताएंगे। उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। मेरा नाम है हैरी, आप देख रहे हैं johar jharkhand study. तो फ्रेंड्स आज एक बहुत ही चौंकाने वाली खबर आई है और ये है खबर कि जेपीएससी का जो एग्ज़ाम होने वाला था मेंस एग्ज़ाम 28, 29, 30 को, वो अब पोस्टपोन्ड हो गया है। अब उसको स्थगित कर दिया गया है। ये हाईकोर्ट की तरफ से ये जो सूचना आई है और उधर से जो ऑर्डर आया है उस पर ये कहा गया है कि 28, 29, 30 को एग्ज़ाम नहीं होगा, इसे स्थगित कर दिया गया है अगले आदेश तक, और 3-4 सप्ताह में फिर से रिजल्ट जारी किया जाएगा। फिर से रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। जेपीएससी का पीटी का रिजल्ट फिर से जारी होगा। इसका मतलब एक तरह से मानो तो पीटी का जो पीटी का जो रिजल्ट था वो एक तरह से रद्द हो गया है, फिर से रिजल्ट आएगा। तो इस पे क्या कुछ होने वाला है इस विषय पे आज हम लोग बात करेंगे और साथ ही साथ jssc के बारे में बात करेंगे कि आखिर jssc और जेपीएससी में क्या अंतर है और क्यों jssc रद्द करता है अपनी बहालियों को, जबकि जेपीएससी कभी अपनी बहालियों को रद्द नहीं करता है, वो संशोधन करता है। इसके पीछे क्या रीजन है पूरा डिटेल आपको बताते हैं। तो हुआ यूं कि दोस्तों जेपीएससी पीटी का रिजल्ट आ गया था और अब मेंस होने वाली थी 28, 29, 30 को, लेकिन जो जनरल कास्ट के लोग थे, छात्र थे, उन्होंने कोर्ट पे केस किया था कि हमारा जो रिजल्ट है वो जितना हमें देना चाहिए था 15 गुना उतना नहीं दिया गया, यानी उनके हिसाब से उन्हें 1700 कैंडिडेट्स को देना था जनरल कास्ट के, लेकिन मात्र उन्हें 700 लोगों को दिया गया था। जनरल कैंडिडेट के 700 लोगों का चयन हुआ था। तो इस पे उन्होंने केस किया था। अब, अब केस में सुनवाई में ये हुआ कि उन्हें भी 15 गुना देना होगा, ये सुनवाई हुआ। तो इस पे अब क्या कुछ होगा मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। अब S T S C category में जो लोग आते हैं, ठीक है, S T S C category, category कहने का मतलब कैटेगरी में जो आते हैं एस टी एस सी और ओबीसी में, तो उस पर जो दिया गया था, जितने लोगों का चयन हुआ था करीबन 1800 लोगों का चयन हुआ था जैसा कहा जा रहा है। और उस पर क्या हुआ था कि उस पर 900 को ही रखना था। और जनरल कैटेगरी में क्या हुआ कि इस पे 1700 को रखना था 15 गुना के हिसाब से, तो मात्र 700 लोगों को लिया गया था। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर बात ये आती है कि काफ़ी छात्रों का एडमिट कार्ड आ गया था और बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिनका एडमिट कार्ड आया है और वो एग्जाम लिखने वाले थे। तो इनमें से अब ये कुछ होने वाला है कि अब आगे और भी खतरनाक स्टूडेंट लोग रोने वाला है, खून का आंसू रोने वाला है। मैं आपको बताता हूँ कि उन छात्रों का, जिन छात्रों का चयन हुआ था वो लोग भी अभी सेफ नहीं है। जैसे कि आ, कोई छात्र जैसे ओबीसी का कटअप दो सौ बावन गया था, तो जो दो सौ बावन ला के शामिल हो गया था, जो पास हो गया था, तो वो छात्रों के लिए अभी खतरा की घंटी है। क्योंकि देखिए, अगर जनरल कास्ट में अगर सत्रह सौ को लिया जाएगा और एक हज़ार आदमी उधर फिल करेगा तो इधर तो एक हज़ार घटाना पड़ेगा, तो एक हज़ार किधर घटाएगा, एस टी एस सी और ओबीसी में घटाएगा, तो इधर घटाएगा तो जो लोग बाउंड्री में था, जो लोगों का दो सौ बावन था, आ, किसी का 230 में हुआ था एस टी एस सी का, और किसी का 238 में हुआ था जो एस सी हैं, और एस टी जो दो सौ तीस में जो एस टी हैं दो सौ तीस बत्तीस में हुआ था, वो लोगों का जो बाउंड्री में है, जो बाउंड्री में है वो लोग खून का आंसू रोने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों बात आती है कि अगर जनरल कास्ट का बढ़ा देता है जेपीएससी तो जो कैटेगरी में आते हैं एस टी एस सी और ओबीसी में, तो उनको तो हटाना पड़ेगा, तब ना उधर बढ़ाएगा। ऐसा थोड़ी है इसको भी रख लेगा और उसको भी रख लेगा। खैर उसके ऊपर है ये क्या करेगा, लेकिन मेरे ख्याल से इधर से उठाएगा तो उधर से हटाएगा। इसीलिए जिनका भी मार्क्स बाउंड्री के आसपास था 230, 32 या 238, तो उनके लिए खतरे की घंटी है। और उनका एडमिट कार्ड जो आया था, अब वो मुझे लगता है कि अब वो एडमिट कार्ड उनको नहीं मिलेगा और वो परीक्षा से वंचित हो जाएंगे मेंस से। ये होने वाला है, ठीक है। ये तो बात हो गया, अब jssc का मामला खत्म। अब यहाँ बात करते हैं दोस्तों कि जेपीएससी और jssc में क्या अंतर है। आखिर जेपीएससी बहुत सारी गलतियां करता है, उसके बावजूद भी अपना रिजल्ट संशोधित कर, कर दे, रिजल्ट संशोधित कर देता है, रिजल्ट निकाल देता है और उस पर बहाली भी हो जाती है, लोग बहाली करते हैं। लेकिन यहीं पर आप देखिए jssc को, jssc अगर कुछ गलती करता है तो सीधे सीधे रद्द पाँच साल बाद कर देता है। स्टूडेंट स्टूडेंट लोग को कितना बुरा लगता है, उससे उसको कोई मतलब नहीं है। लेकिन जेपीएससी अपने हिसाब से काम करती है, कभी कोई बहाली को आज तक कोई भी बहाली को रद्द नहीं किया है, चाहे क्वेश्चन ही क्यों ना लीक हो या कुछ भी हो जाए, चाहे उनचास पचास छात्रों को गलती से पास कर दिया, बिना ओएमआर सीट देखे पास कर दो, मतलब अपने हिसाब से जेपीएससी काम करती है। लेकिन jssc यहाँ पर वैसा काम नहीं करती है। jssc क्या करती है कि पाँच साल बाद रद्द कर देती है, उसे रद्द करना चाहिए जिसको, उसे नहीं रद्द करती है, जिसको करना चाहिए, जिसको नहीं करना चाहिए उसको कर देती है। तो ये है जेपीएससी और jssc में अंतर। यानी jssc कभी भी रद्द कर सकती है, लेकिन जेपीएससी को आप बोलते बोलते थक जाओ कि आप गलत हो, गलत हो, गलत हो, फिर भी वो नहीं मानेगा, वो अपना गलती कभी नहीं स्वीकारेगा। ये होता है। अब देखो कि हाईकोर्ट का डिसीजन आया कि अब हाईकोर्ट का डिसीजन ये आया कि आपको क्या करना है, क्या करना है कि आपको फिर से रिजल्ट निकालना है, तीन चार सप्ताह में फिर से रिजल्ट निकालना है। वो कभी रद्द करने का आदेश हाईकोर्ट भी नहीं देता है उसको कि रद्द कर दीजिए। लेकिन यही बात आती है jssc को तो हाईकोर्ट बोलता है रद्द करने। तो बताइए तो आप बताइए कि जेपीएससी और jssc में क्या अंतर है। जेपीएससी एक जेपीएससी का दबदबा बना हुआ है, jssc का कोई दबदबा नहीं है, आप देख सकते हो। और यहाँ स्टूडेंट को देखिए, एक एक स्टूडेंट हाई कोर्ट का डिसीजन के लिए रोता है, एक स्टूडेंट हाई कोर्ट का डिसीजन के लिए हंसता है। देखिए अभी क्या हुआ कि आज डिसीजन आया तो काफ़ी लोग खुश होंगे, है ना। काफ़ी लोग जो पास नहीं हुए थे उनके लिए खुशी का बात होगा, जिनका एडमिट कार्ड आया उनके लिए तो दुखी दुख का बात होगा। जो अभी तीस दो सौ तीस बत्तीस लाए हैं, उतना नंबर ला के पास हुए हैं, उनके लिए तो दुख होने वाला है आगे जाके हंड्रेड परसेंट। लेकिन उसी को देखकर अभी जो चाह रहे थे कि रद्द हो वो तो खुश होंगे। उसी प्रकार jssc में भी हुआ। jssc में भी जो फैसला सुनाया था, पीएस वालों का हो गया और उधर जो भी हुआ एक्साइज कांस्टेबल वाला का हुआ, उस पर भी हाई कोर्ट ने दिया था सबसे पहले कि ऐसा होना चाहिए, रद्द वद्द हो जाना चाहिए jssc वर्सेस सोनी वाला में, ठीक ना। तो उस पर क्या हुआ था कि उसमें यही है कि तेरह ग्यारह वाला नियम था, नियम कानून गलत था, है ना। तो उसको लेकर काफ़ी छात्र दुखी है और हम लोग, मेरे मेरे दोस्त भी दुखी हैं, मेरे कुछ दोस्त लोग भी दुखी हैं। तो अब देखिए जेपीएससी का अपना पुराना कारनामा कर रहा है। जेपीएससी क्या पुराना कारनामा कर रहा है कि ये यही करता है। इससे पहले भी असिस्टेंट इंजीनियर का बहाली निकला था, उसका एग्जाम जिस दिन होने वाला था उसके रात में उन्होंने कैंसिल कर दिया। अब हाई कोर्ट ने दिया था ईडब्ल्यूएस वाला जो मामला था टेन परसेंट वाला, उसको लेकर असिस्टेंट इंजीनियर का जो बहाली निकला था उसको एक दिन पहले रद्द कर दिया। आप देखिए इसका भी एग्जाम एक दिन बाकी था, एक या दो दिन बाकी है आ, होने वाला था और इसे स्थगित कर दिया या रद्द ही कर दिया समझो, मतलब फिर से होगा, मतलब ये रद्द हुआ ना तो फिर होगा, अब स्थगित कर दिया, पता नहीं होगा कि नहीं, फिर क्या क्या पता नहीं कब होगा। तो वही बात है दोस्तों, jharkhand में यही सब चल रहा है, court, high court, supreme court, यही सब चल रहा है। अगर jharkhand सरकार को jharkhand सरकार को jharkhand सरकार को आरक्षण देना ही था तो इन, उन्होंने क्यों अमेंडमेंट बिल निकाला और उसमें क्यों कहा कि हम लोग पीटी में आरक्षण आरक्षण किसी को नहीं देंगे, सबको एक समान रूप से देखेंगे। ये अमेंडमेंट बिल जो जेपीएससी का था उस पर उन्होंने नियम कानून बनाया था, उसमें कहा था। अगर jharkhand सरकार को अगर अपना देना ही था आरक्षण तो उसी में कह देता कि हाँ हम आरक्षण दे रहे हैं, और आरक्षण देने के बाद वो बहाली आ, मतलब रिजल्ट निकालते। अब रिजल्ट निकालने के बाद आप आरक्षण दे दे रहे हो तो इस पे तो भाई केस बनता ही है ना, इसलिए ये हुआ। जब आप जब नियम कानून बनाए उसमें कोई आरक्षण का नाम ही नहीं ले रहे हो पीटी में, आपने कहा कि हम मेंस में आरक्षण देंगे, उन्होंने कहा था अमेंडमेंट बिल में, आप जाके देख लीजिए, उनका जेपीएससी की साइट पे अवेलेबल है। लेकिन अब बाद में बाद में क्या कर रहे हैं कि आप ज़्यादा को निकाल दे रहे हो, ज़्यादा कैटेगरी वालों को निकाल दे रहे हो, है ना, अठारह सौ लोगों को निकाल दे रहे हो। तो बात यही है, इसीलिए ये सब फंसता है, नियम कानून यही है। देखिए नौ सौ लो, लोगों को लेना था, अब पता चल रहा है उसमें अठारह सौ लोगों को ले लिया है, है ना। और इधर देखिए जनरल में सात सौ को ले लिया है, जिसमें सत्रह सौ को लेना था, वो पंद्रह गुना के हिसाब से। तो आपको तो अपने जो नियम बनाया उसके हिसाब से लेना ही होगा ना। तो आप लोग खुद से नियम गलत बनाते हो और फिर स्टूडेंट का लाइफ बर्बाद करते हो, स्टूडेंट का टाइम बर्बाद करते हो। यही बात है फ्रेंड्स, और कुछ नहीं। फिर भी जेपीएससी कभी जेपीएससी कभी अपने एग्जाम्स को रद्द नहीं किया है और कभी नहीं करेगा, क्योंकि इसके पास बहुत ज़्यादा पावर है। इसीलिए जेपीएससी को अब हम क्या कहें, जेपीएससी भाई सुधर जाओ। और हेमंत जी आप क्या कर रहे हो, थोड़ा मोड़ा तो सिखाओ यार जेपीएससी वालों को कि ऐसा नहीं करेगा। आप बोलते हो कि आरक्षण देंगे, जब आरक्षण देना ही था तो आप पहले ही निकाल देते कि हाँ आरक्षण दे रहे हैं, अब बाद में बोलते हो कि आरक्षण दे दिए हैं। ऐसे कैसे होगा, नियम कानून गड़बड़ हो जाता है। अभी देखो, अभी देखो ना, कुछ दिन बाद फिर कुछ लड़का लोग रोएगा, फिर से जब रिजल्ट निकलेगा, नया रिजल्ट निकलेगा, उस टाइम आप लोग देख लीजिएगा, फिर से स्टूडेंट लोग आंदोलन करेगा, फिर रोएगा, बोलेगा मेरा नहीं हुआ तो ये हुआ वो हुआ। सिक्स जेपीएससी का देखो पता चल रहा है कि पूरा गड़बड़ है ऐसे वैसे, फिर भी उसका रिजल्ट निकाल दिया, बहाली बहाली दे दिया। उसी प्रकार सेवन जेपीएससी से फिर इसका भी वही रहेगा, विवाद में घिरा हुआ रहेगा। और जो सरकार चाहेगी, जो जेपीएससी चाहेगी, जानती है कि यहाँ चोरी चपाटा हुआ है, फिर भी वही करेगी जो जेपीएससी चाहती है। फ्रेंड्स इसी के साथ आप लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि आप क्या कहना चाहते हैं इस विषय में जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जोहार jharkhand.